Hello friends, very very good morning. कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि UP B.Ed entrance exam 2022 के लिए हमारे चैनल पे टॉपिक वाइज जो है क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं हिंदी की, और कल जो है एक क्लास हो गई है हिंदी भाषा और उनकी प्रमुख बोलियों की। आज ये पार्ट टू वीडियो है, इसे आप लोग ज़रूर देखिएगा। अगर कल वाली क्लास को नहीं देखें तो आप लोग उसे भी देख लीजिएगा, उसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम ग्रुप पर सेंड कर दिया हूँ, तो आप लोग नोट्स भी बराबर बना सकते हैं। तो चलिए इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। अगर इस टॉपिक को अगर आप लोग अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो दो प्रश्न आपका पक्का है, इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। एग्जाम पास करना है तो इसे घोल के पी जाओ। जितने भी टॉपिक वाइज की जो है क्लासेस होगी उनमें जितने भी मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा उन्हें आप लोग नोट ज़रूर करिएगा। तो चलिए इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। पचास क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और पचास क्वेश्चंस कल भी सॉल्व किए थे तो सौ क्वेश्चंस हो जाएंगे हिंदी भाषा के और बोलियाँ के। और यहाँ पे देख सकते हैं साढ़े नौ बजे हिंदी लैंग्वेज की क्लास होती है एंड एक पैंतालीस पे जीके प्लस करंट अफेयर की क्लास होती है, पाँच पैंतालीस पे रीजनिंग प्लस सब्जेक्ट एबिलिटी की जो है क्लास होती है। ये क्रैश कोर्स के लिए हमारा whatsapp नंबर है। अगर क्रैश कोर्स परचेज करने में कोई प्रॉब्लम्स हो रही हैं तो आप लोग whatsapp नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे लोग परचेज कर लिए हैं, डेली परचेज कर रहे हैं, वो लोग बेहतरीन तैयारी अभी से स्टार्ट कर दिए हैं। इसमें आपको जो है सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और दस वर्षों के हल प्रश्न पत्र आपको देखने को मिलेंगे। यह क्रैश कोर्स सभी वर्गों के लिए है। ये बीएड प्रवेश परीक्षा का निचोड़ नोट्स है। पाँच हज़ार से ज़्यादा आपको इसमें टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, चाहे वो हिंदी का हो, जीके का हो, रीजनिंग का हो, सब्जेक्ट एबिलिटी का हो, सारे के सारे क्वेश्चंस आपको इसमें देखने को मिलेगा। मात्र एक सौ उनचास रुपये में आपको पूरा मटेरियल मिलेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, जब आप लोग उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो उसमें नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी उससे जो है पूछा जाएगा। उसके बाद पेमेंट करना होगा। पेमेंट करने के बाद डाउनलोड का ऑप्शन रहेगा, पीडीएफ ओपन करने का एक पासवर्ड रहेगा, आप लोग ओपन कर सकते हैं। पेमेंट सक्सेसफुल हो जाने के बाद कोई प्रॉब्लम्स हो रही तो उसी whatsapp नंबर पे आप लोग हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आज की क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि जनगणना दो हज़ार एक के हिसाब से भारत में निम्नलिखित में जो है सबसे अधिक कौन सी भाषा बोली जाती है। Very very most important question है। जितनी भी जो है मेरी टॉपिक वाइज की क्लासेस होंगी उनमें जितने भी मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा उन्हें नोट आप लोग ज़रूर करिएगा। और जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं फटाफट वीडियो को लाइक कर देंगे। इस चैनल के माध्यम से जो भी यूपी बीएड की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी, ऑथेंटिक न्यूज़ देखने को मिलेगी। तो वो भाषा है जो सबसे अधिक जो है बोली जाती है बंगाली है। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, कन्नौजी बोली मुख्य रूप से निम्न में से जो है कौन से ज़िले में बोली जाती है? कन्नौजी बोली जो है वो किस ज़िले में जो है बोली जाती है? फर्रुखाबाद या इलाहाबाद या मुरादाबाद या कानपुर।
तो वो बोली जाती है फर्रुखाबाद में, कन्नौजी बोली, ठीक है। बोली से एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा, ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, बांगरू भाषा ज़्यादातर कौन से राज्य में बोली जाती है? बांगरू भाषा जो है वो किस राज्य में ज़्यादा बोली जाती है ये आपको बताना है, बिहार या हरियाणा या कर्नाटक या तमिलनाडु। तो बांगरू भाषा जो है ज़्यादातर हरियाणा राज्य में बोली जाती है, ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आप देखिए, हिंदी के स्थान पर अंग्रेजी को सन 1855 में भारत की शिक्षा और प्रशासन की भाषा के रूप में किसने स्थापित किया? लॉर्ड मैकाले या वारेन हेस्टिंग्स या जॉन एडम्स या द लॉर्ड मिंटो। तो इसे जो है स्थापित किए हैं लॉर्ड मैकाले ने, ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भाषा के क्षेत्रीय रूप को क्या कहा जाता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है। भाषा के क्षेत्रीय रूप को क्या कहा जाता है? राष्ट्रभाषा या राजभाषा या बोली या साहित्य। जितने भी लोग चैनल से नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तो भाषा के क्षेत्रीय रूप को क्या कहा जाता है? बोली कहा जाता है। हर क्षेत्र की बोली भी अलग होती है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से जो है कौन सा भाषा का मौखिक रूप है? निम्नलिखित में से जो है कौन सा भाषा का मौखिक रूप है? परियोजना या परिचर्चा या पत्र या निबंध। 56 का जवाब देंगे सभी लोग। तो मौखिक रूप इसमें जो आपका है वो है परिचर्चा। क्या है? परिचर्चा। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कन्नड़ का संबंध किस भाषा परिवार से है? स्टार लगाइएगा इस क्वेश्चन में, नोट जरूर करिएगा। जिन क्वेश्चंस में मैं स्टार लगा दूं तो उन क्वेश्चंस को बिल्कुल याद कर लेना है आपको। तो कन्नड़ का संबंध किस भाषा परिवार से है? इसका है द्राविड़ भाषा परिवार से। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें स्टार लगाइएगा आप लोग कि हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? हिंदी खड़ी बोली जो है किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? अर्धमागधी या शौरसेनी या मागधी या ब्राचड़। तो हिंदी खड़ी बोली जो है विकसित हुई है शौरसेनी अपभ्रंश से। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Very very most important question बोल सकते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं कि हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली कौन सी है? पहाड़ी हिंदी या पूर्वी हिंदी या राजस्थानी हिंदी या पश्चिमी हिंदी। हर एक प्रश्न किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया है। तो हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी जो बोली है वो है आपकी जो है पूर्वी हिंदी। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? सभी लोग जवाब देंगे। छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? बिहारी या पश्चिमी हिंदी या राजस्थानी या पूर्वी हिंदी।
जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं फटाफट वीडियो को लाइक कर देंगे। और भी क्लासेस देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं, उसमें आपको जीके, करंट अफेयर, कला वर्ग, हिंदी लैंग्वेज की जो है क्लासेस आपको मिल जाएंगी। तो छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? ये जो है पूर्वी हिंदी की जो है बोली है। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला वाला स्टार लगा के ज़रूर नोट करिएगा इसमें कि हिंदी भाषा की कितनी विख्यात बोलियां हैं। हिंदी भाषा की कितनी विख्यात बोलियां हैं? पाँच। कितनी है? पाँच। विख्यात यहाँ पे पूछा जा रहा है, केवल बोली नहीं पूछा जा रहा है, तो ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पाँच आपको याद रखना है। हिंदी आकृति, आकृति की दृष्टि से निम्नलिखित में से जो है किस प्रकार की भाषा है? हिंदी आकृति की दृष्टि से निम्नलिखित में से किस प्रकार की भाषा है? आयोगात्मक या प्रश्लिष्ट योगात्मक या श्लिष्ट योगात्मक या अश्लिष्ट योगात्मक। तो हिंदी आकृति की दृष्टि से निम्नलिखित में से किस प्रकार की भाषा है? श्लिष्ट योगात्मक भाषा है। ऑप्शन इसका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आप देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता रहता है, तो स्टार लगा के नोट करिएगा इस क्वेश्चन को कि व्रज भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है। नोट जरूर करिएगा, जिन जिन क्वेश्चंस में स्टार लगा रहा हूँ नोट्स प्रॉपर आप लोग बनाते हुए चलें, अभी समय आपके पास बहुत है। तो व्रज भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? सौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा जाता है? किस क्षेत्र की बोली को जो है काशिका कहा जाता है? वाराणसी को काशी भी कहा जाता है, तो वाराणसी क्षेत्र की बोली को जो है काशिका कहा जाता है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगला 65 वाला कि पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली आती है? पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत जो है कौन सी बोली आती है? बघेली या मगही या कन्नौजी या मेवाती। तो बघेली तो आती नहीं है, ना कि मगही ना कि मेवाती। पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत जो बोली आती है वो आती है कन्नौजी। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बोली जो है पूर्वी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? पूर्वी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती है आपको बताना है, बघेली या मगही या अवधी या छत्तीसगढ़ी। तो मगही बोली पूर्वी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी बोली राजस्थान हिंदी के अंतर्गत आती है? राजस्थान हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली जो है आती है? 67 का जवाब देंगे सभी लोग। कौन सी बोली राजस्थान हिंदी के अंतर्गत आती है? मेवाती बोली जो है राजस्थान हिंदी के अंतर्गत आती है। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बीएड में बेहतरीन स्कोर करना है तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी यूपी बीएड की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल के माध्यम से देखने को मिलेगी। ऑथेंटिक न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। कुछ डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सितंबर मास में दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन भारत के किस शहर में आयोजित किया गया है? Very very most important question आपके एग्जाम के लिए।
सितंबर मास में दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन भारत के किस शहर में आयोजित किया गया था? Very very most important question है। भोपाल या जयपुर या नागपुर या दिल्ली? सभी लोग जवाब देंगे, स्टार लगा लीजिएगा इस क्वेश्चन में, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मैं लगा दिया रहा हूँ। तो सितंबर मास में दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन भारत के किस शहर में आयोजित हुआ था? ये आयोजित हुआ था भोपाल में। कहाँ पे हुआ था? भोपाल में हुआ था। ऑप्शन इसका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर विश्व हिंदी सम्मेलन का पहला सम्मेलन पूछे तो कहाँ हुआ था? 1975 में नागपुर में हुआ था। ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि हिंदी के अतिरिक्त कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? वो कौन सी भाषा है हिंदी के अतिरिक्त जो कि देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? बांग्ला है या नेपाली या सिंधी या पंजाबी? तो हिंदी के अतिरिक्त जो है आपकी नेपाली भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न में स्टार लगा लीजिएगा, खड़ी बोली निकली है किस हिंदी से? बिहारी हिंदी से या पश्चिमी हिंदी से या पूर्वी हिंदी से या राजस्थान हिंदी से? तो खड़ी बोली जो है निकली है पश्चिमी हिंदी से, स्टार लगा के नोट करिएगा। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान किससे होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भाषा के शुद्ध रूप का जो है ज्ञान किससे होता है? सभी लोग जवाब देंगे। भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान किससे होता है? लिखित भाषा से या व्याकरण से या लिपि से या उपयुक्त में से कोई नहीं। Very very most important question है, स्टार लगा लीजिएगा। तो भाषा के शुद्ध रूप का जो ज्ञान होता है वो व्याकरण से होता है। किससे होता है? व्याकरण से जो है भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान होता है। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस बोली में ने पर सर्ग लगाया जाता है? किस बोली में ने पर सर्ग लगाया जाता है? 72 का जवाब देंगे। तो खड़ी बोली में ने पर जो है सर्ग लगाया जाता है। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले किसने सुझाया था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले किसने सुझाया? महात्मा गांधी या रविन्द्रनाथ ठाकुर या राजा राम मोहन राय या मदन मोहन मालवीय। तो भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले जो है सुझाए थे राजा राम मोहन राय ने। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मानक हिंदी का आधार क्या है? मानक हिंदी का आधार क्या है? अपभ्रंश या परिनिष्ठित हिंदी या पूर्वीय हिंदी या खड़ी बोली। 74 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। My dear friends, मानक हिंदी का जो आधार है वो क्या है? खड़ी बोली है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, पूर्वी हिंदी विकसित हुई है किस अपभ्रंश से? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, स्टार लगा के नोट करिएगा। पूर्वी हिंदी विकसित हुई है मागधी अपभ्रंश से या पैशाची अपभ्रंश से या अर्धमागधी या शौरसेनी अपभ्रंश से।
तो पूर्वी हिंदी जो है विकसित हुई है अर्धमागधी अपभ्रंश से। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पश्चिमी हिंदी हो गई, पूर्वी हिंदी हो गई, तो दोनों को याद रखना है, कंफ्यूज आपको नहीं होना है। भारत में आर्य भाषा का आरंभ हुआ था कब से? भारत में जो है आर्य भाषा का आरंभ कब से हुआ है? 1500 ईसा पूर्व के आसपास आर्य भाषा का आरंभ हुआ है इंडिया में। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं फटाफट वीडियो को लाइक कर देंगे। अगला प्रश्न आप देखिए, कौन हिंदी की उपभाषा नहीं है? राजस्थानी या पूर्वी हिंदी या मराठी या पश्चिमी हिंदी? कौन हिंदी की उपभाषा नहीं है? तो इसमें मराठी जो है हिंदी की उपभाषा नहीं है, तो ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, गाजीपुर में बोले जाने वाली जो है प्रमुख बोली कौन सी है? अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गाजीपुर में बोले जाने वाली प्रमुख बोली कौन सी है? बघेली या अवधी या भोजपुरी या खड़ी बोली? तो गाजीपुर में बोले जाने वाली जो प्रमुख बोली है वो है भोजपुरी। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गाजीपुर हो गया, गोरखपुर हो गया, ठीक है। चलिए, हाड़ौती बोली है कहाँ की? हाड़ौती बोली जो है कहाँ की है? स्टार लगा के नोट करिएगा, पूछा जाता है। हाड़ौती बोली जो है पूर्वी राजस्थान की बोली है। कहाँ की है? पूर्वी राजस्थान की बोली है हाड़ौती। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा गया है, तो स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। निम्नलिखित बोलियों में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में सामान्यतः नहीं बोली जाती है? निम्नलिखित बोलियों में कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में सामान्यतः नहीं बोली जाती है? आप लोग नोट्स बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में यस करके बताएँ। नोट्स बनाना आपको ज़रूरी है, किसी भी एग्ज़ाम में अच्छे नंबर गेन करने हैं तो आपको शॉर्ट नोट्स बनाना है। उस एग्ज़ाम के कम से कम पाँच साल के प्रीवियस पेपर सॉल्व करना है और लास्ट में जब एग्ज़ाम आ जाए तो प्रैक्टिस आपको करना है, वो मेरी जिम्मेदारी है, बस आपको जुड़े रहना है मेरे चैनल से। तो निम्नलिखित बोलियों में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में समानता नहीं बोली जाती है? तो ब्रज तो बोली जाती है, खड़ी बोली, अवधी बोली जाती है, मैथिली नहीं बोली जाती उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत के किस प्रांत में कोंकणी भाषा बोली जाती है? उस प्रांत का नाम बताइए जहाँ पे कोंकणी भाषा बोली जाती है। भारत के किस प्रांत में कोंकणी भाषा बोली जाती है? तो महाराष्ट्र तथा गोवा प्रांत में जो है कोंकणी भाषा बोली जाती है। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न जो कि स्टार लगा लीजिएगा इस क्वेश्चन में कि निम्न में से कौन सी भाषा उत्तर प्रदेश की दूसरी राजभाषा है? तो वो है उर्दू। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, स्टार लगाइएगा। रामचरित की जो है रचना किस भाषा में है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, स्टार लगाइएगा। यूपी पीसीएस के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि रामचरितमानस की रचना किस भाषा में है? खड़ी बोली या व्रज भाषा या अवधी या मैथिली?
तो रामचरित की रचना जो है किस भाषा में है? अवधी भाषा में है। Very very most important question आपके एग्जाम के लिए, ऑप्शन इसका बी वाला करेक्ट हो जाएगा। खड़ी बोली हिंदी का प्रथम कवि कौन माना जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। खड़ी बोली हिंदी का प्रथम कवि कौन माना जाता है? स्टार लगा लीजिएगा। तो खड़ी बोली हिंदी का प्रथम कवि जो है माना जाता है अमीर खुसरो को। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। खड़ी बोली हिंदी का अन्य सही नाम क्या है? खड़ी बोली हिंदी का अन्य सही नाम क्या है? कौरवी है। क्या है? कौरवी है। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, फैज़ाबाद जनपद में बोले जाने वाली बोली कौन सी है? सभी लोग जवाब देंगे। फैज़ाबाद जनपद में बोले जाने वाली बोली कौन सी है? ब्रज भाषा या अवधी या खड़ी बोली या बघेली? तो फैज़ाबाद जनपद में बोले जाने वाली जो बोली है वो है अवधी। कौन सी है? अवधी, अवधी है। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कन्नौजी बोली किस जनपद में बोली जाती है? कन्नौजी जो बोली है वो किस जनपद में बोली जाती है? मथुरा या मेरठ या देहरादून या हरदोई? My dear friends, कन्नौजी बोली जो है बोली जाती है हरदोई जनपद में। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है। अधोलिखित में कौन सी बोली प्रदेश की नहीं है? उत्तर प्रदेश की। इसमें से कौन सी बोली जो है उत्तर प्रदेश की नहीं है आपको बताना है। तो बघेली जो बोली है उत्तर प्रदेश की नहीं है। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बाकी भोजपुरी, व्रज, अवधी उत्तर प्रदेश की बोली है। ओके, अधोलिखित में एक भोजपुरी क्षेत्र नहीं है, कौन सा? यानी कि कहाँ भोजपुरी नहीं बोला जाता है ये आपको बताना है कि क्षेत्र में इलाहाबाद में नहीं बोला जाता है। तो ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, बहराइच, सुल्तानपुर, रायबरेली किस बोली के क्षेत्र हैं? बहराइच हो गया, सुल्तानपुर हो गया, रायबरेली हो गया, किस क्षेत्र के बोली क्षेत्र हैं ये आपको बताना है। बहराइच, सुल्तानपुर, रायबरेली किस बोली के क्षेत्र हैं? अवधी बोली के क्षेत्र हैं ये तीनों। बहराइच हो गया, सुल्तानपुर हो गया, रायबरेली हो गया। आयो शब्द निम्नलिखित में से किस बोली का है? आयो शब्द, आयो शब्द जो है निम्नलिखित में से किस बोली का है? व्रज का या खड़ी बोली का या अवधी का या भोजपुरी का? तो आयो शब्द निम्नलिखित में से किस बोली का है? व्रज का। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, हिंदी शब्द किसका दिया हुआ है? हिंदी शब्द जो है किसका दिया हुआ है? हिंदी शब्द किसका दिया हुआ है? तो हिंदी शब्द जो है दिया हुआ है ईरानियों का। Very very most important question है, स्टार लगा के नोट करिएगा। यूपी बीएड के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी गया है। तो प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं, जितने भी बीएड एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो उन क्वेश्चंस को बिल्कुल अच्छे से आपको तैयार कर लेना है। कभी भी एग्जाम में पूछा जाए तो वो गलत आपसे ना हो। ये क्वेश्चंस अगर आप लोग मेरी कंटिन्यू जो है क्लासेस देखते होंगे तो ये क्वेश्चंस आपको आ रहा होगा कि पंजाबी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है।
सभी को पता होगा, गुरमुखी लिपि में लिखी जाती है पंजाबी भाषा। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है या था? खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा था? साकेत या प्रियप्रवास या नीरजा या कामायनी? तो खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य जो था वो था प्रियप्रवास। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। साकेत के रचनाकार कौन है? मैथिली शरणगुप्त, बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। इनमें बिहारी हिंदी का रूप नहीं है कौन सा? इनमें बिहारी हिंदी का रूप नहीं है कौन सा? मगही या भोजपुरी या अवधी या मैथिली? तो इसमें जो है बिहारी हिंदी का जो रूप नहीं है अवधी नहीं है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, बौद्ध धर्म से जुड़े हुए साहित्य की भाषा है। बौद्ध धर्म से जुड़े हुए साहित्य की भाषा कौन सी है? लौकिक संस्कृत या प्राकृत या वैदिक संस्कृत या पाली? तो बौद्ध धर्म से जुड़े हुए साहित्य की भाषा है पाली, क्योंकि पाली भाषा में जो है उपदेश दिए थे। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जीके में भी पूछा जाता है कि गौतम बुद्ध ने अपना जो है उपदेश जो है किस भाषा में दिए थे, तो पाली भाषा में, तो पाली से संबंधित है बौद्ध धर्म। चलिए, हरियाणवी या बांगरू बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई हैं? हरियाणवी या बांगरू बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई हैं? पश्चिमोत्तरी, शौरसेनी अपभ्रंश या नागर अपभ्रंश या अर्धमागधी या मागधी? तो हरियाणवी या बांगरू बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई हैं? पश्चिमोत्तरी शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई हैं। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए कि हिंदी का पढ़ने किसे कहा जाता है? हिंदी का पढ़ने किसे कहा जाता है? भोलानाथ तिवारी को या रामचंद्र शुक्ल को या कामता प्रसाद गुरु को या किशोरी दास वाजपेयी को? तो हिंदी का पढ़ने किसे कहा जाता है? भोलानाथ तिवारी को कहा जाता है। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हिंदी का प्रथम व्याकरण लिखने वाले विद्वान थे। हिंदी का प्रथम व्याकरण लिखने वाले विद्वान कौन थे? तो वो थे जेसुआ केटलर। कौन थे? जेसुआ केटलर। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, अभी मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में आपको और भी करवाऊंगा। अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? स्वयंभू को जो है अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है। ऑप्शन इसका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और भी लिखवा दे रहा हूँ, उसको आप लोग ज़रूर नोट करिए। और जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं फटाफट वीडियो को लाइक कर देंगे। एक क्वेश्चन लिखिए कि हिंदी जो है किस भाषा का शब्द है? हिंदी जो है आपका किस भाषा का शब्द है? तो ये आपका जो है फारसी भाषा का शब्द है, बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। हिंदी जो है आपका फारसी भाषा का शब्द है। ओके, ध्यान रखिएगा, नोट कर लीजिए इसे। और मौखिक भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो वो ध्वनि है, ध्यान रखिएगा। मौखिक भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? ध्वनि है। अगर लिखित भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछे तो वो है आपका वर्ण। ओके, और अभी एक क्वेश्चन मैं और करवाया था कि हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं। हिंदी की जो है, नोट करिए इसे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार के यूपी टेट के एग्जाम में पूछा गया था। हिंदी की जो है उपभाषाएं कितनी हैं, तो हिंदी की उपभाषाएं आपकी पाँच हैं। अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि हिंदी की कितनी बोलियां हैं, तो हिंदी की जो है अठारह बोलियां हैं, याद रखिएगा इसको। ओके, हिंदी की अठारह बोलियां हैं, इसे नोट करिए। हिंदी की उत्पत्ति सभी को पता है शौरसेनी अपभ्रंश से हुई है। और बाकी क्वेश्चंस मैं करवा दिया हूं, तो इन क्वेश्चंस को आप लोग ज़रूर से ज़रूर नोट करिएगा। इससे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन जो है नहीं जाएगा, अगर आप लोग अच्छे से इसे तैयार कर लेते हैं तो। और भारत में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? हिंदी है, याद रखना है। भारत में जो है सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा हिंदी है। अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि पहला सम्मेलन जो है हिंदी का कब हुआ था, विश्व हिंदी सम्मेलन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ पचहत्तर में नागपुर, नागपुर में हुआ था, ठीक है, नागपुर में, ध्यान रखिएगा। और तीसरा जो है न्यू दिल्ली में हुआ था उन्नीस सौ तिरासी में। जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि रामचरित की जो है मानस की रचना जो है किस भाषा में की गई, तो अवधी भाषा में की गई है। और पद्मावत की जो है भी है अवधी भाषा में की गई है, लिखा गया है पद्मावत। ये ग्रंथ किसकी है? पद्मावत, मलिक मोहम्मद जायसी, बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। ओके सो फ्रेंड्स, यही थी आज की हिंदी की दूसरी क्लास। कैसी लगी क्लास आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ऐसी क्लासेस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। कुछ डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं। मिलते हैं किसी अच्छे टॉपिक पे। Thank you.